वैसे तो भारत और पाकिस्तान के बीच बॉर्डर पर होती तनातनी को देखते हुए दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय क्रिकेट श्रृंखला का होना निकट भविष्य में मुमकिन नहीं लग रहा है दोस्तों, लेकिन आईसीसी के किसी भी इवेंट में दोनों देश आपस में भिड़ते रहते हैं। इसी तरह का एक इवेंट सितंबर में शुरू होने वाला है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Asia Cup की, जो कि 15 सितंबर से शुरू होने वाला है। आईसीसी की तरफ से जारी हुए शेड्यूल के हिसाब से भारत पाकिस्तान के बीच क्रिकेट मैच को लेकर फैंस का इंतजार अब खत्म होने वाला है। Asia Cup का शेड्यूल आ चुका है, जिसमें भारत और पाकिस्तान के ग्रुप स्टेज में एक मुकाबला होना तय है। Asia Cup की डिफेंडिंग चैंपियन भारत का सामना पाकिस्तान से 19 सितंबर को होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों तैयार हो जाइए पाकिस्तान को एक बार फिर पटकनी देने के लिए। बॉर्डर पर तो वो हमेशा मुँह की खाता ही है, इस बार मैदान पर भी उसे रौंदने का वक्त आ गया है। लेकिन यहाँ एक बात गौर करने की है दोस्तों कि ये मैच दुबई और अबु धाबी में होने वाले हैं और इन मैदानों पर पाकिस्तान हमेशा से ही डोमिनेटिंग रहा है। लेकिन कोहली ब्रिगेड भी पुरानी भारत की टीम से अलग है, जो कि सिर्फ एक खिलाड़ी पर निर्भर नहीं है। अगर इस टूर्नामेंट की बात की जाए तो भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और अफगानिस्तान का टूर्नामेंट में खेलना लगभग तय है। लेकिन बाकी के एक स्थान के लिए यूएई, सिंगापुर, ओमान, नेपाल, मलेशिया और हांगकांग के बीच क्वालिफाइंग मैच होने बाकी है, जिससे छठी टीम तय होगी। टूर्नामेंट का पहला मैच दुबई में 15 सितंबर को श्रीलंका और बांग्लादेश के खिलाफ खेला जाएगा तथा फाइनल मुकाबला 28 सितंबर को होगा।